अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं Faid Malik और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Islami Akhlaq। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज हम बात करेंगे उस वक्त की जब हमारी ये ज़मीन बोलने लग पड़ेगी। क़यामत के दिन बंदों की नेकी और बदी के हिसाब के मुताबिक जहां बहुत सारे गवाह होंगे, वहां ज़मीन भी गवाह बनकर गवाही देगी। हदीस शरीफ में है कि हर मर्द औरत ने ज़मीन पर जो कुछ अच्छा या बुरा काम किया है, ज़मीन उसकी गवाही देगी, कहेगी कि इस दिन ये काम किया है और फला दिन ये काम किया है। ज़मीन पर जो अच्छे या बुरे काम लोगों ने किए हैं उसको ज़मीन ने याद रखा है और क़यामत के दिन वो सब कुछ अल्लाह ताला के सामने बयान करेगी, जिसको सब लोग सुनेंगे। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जब ज़मीन थरथरा दी जाए, जैसा उसका थरथराना ठहरा है, और ज़मीन अपने अंदर का बोझ बाहर फेंक दे और आदमी कहे कि इसे क्या हुआ, उस दिन वो अपनी खबर बताएगी, इसलिए कि तुम्हारे रब ने उसे हुक्म दिया है। दोस्तों, क़यामत के दिन बंदों के अच्छे या बुरे कामों के बहुत से गवाह होंगे। हर इंसान के कंधों पर जो फरिश्ते नामाए अमाल लिख रहे हैं वो मुस्तकिल गवाह हैं, और इनके अलावा इंसान के हाथ, पाँव, आँख, कान वगैरह जिन जिन से जो जो काम किए गए सब के सब गवाही देंगे। फिर ज़मीन पर जो नेकी या बदी इंसान ने की उसकी ज़मीन खुद गवाही देगी और अल्लाह ताला के सामने गवाही देगी। दोस्तों, इंसान चाहे जितना भी छुप कर या छुपा कर अच्छा या बुरा अमल करे, लेकिन क़यामत के दिन कुछ भी छुप ना सकेगा, बल्कि हर आदमी का वो अमल उसके सामने पेश कर दिया जाएगा और वो अपनी तमाम करतूतों को अपनी आंखों के सामने देख लेगा और हर अमल का बदला भी पाएगा। बहरहाल क़यामत का दिन बड़ा सख्त होगा और हर आदमी को अपने छोटे बड़े अच्छे या बुरे हर काम का हिसाब देना पड़ेगा। Har Musalman का फ़र्ज़ है कि वो अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे में ये ध्यान रखे कि जो कुछ कर रहा हूँ मुझे एक दिन इन सब का हिसाब देना होगा, और जिन अमाल को छुप कर कर रहा हूँ क़यामत के दिन वो अमाल अल्लाह के सामने ज़ाहिर होकर रहेंगे। और उस वक्त कैसी बेबसी होगी, कितनी बड़ी रुसवाई होगी, शर्मिंदगी होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि क़यामत के दिन हमको ऐसी शर्मिंदगी से बचाए और ऐसे अमल करने की तौफीक अता फरमाए जो जन्नत तक हमें ले जाएं। आमीन।